नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। हम आज करेंगे प्रेमचंद की कहानी नशा के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए देखते हैं। कहानी हम पूरी कर चुके हैं, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो आइए आज के प्रश्न देखते हैं। देखिए, सबसे पहले आज हमारा जो ये प्रश्न बन रहा है ये क्या है? दशहरे की छुट्टियों में ईश्वरी का मित्र वीर घर क्यों नहीं जाना चाहता था? देखिए, हमने जब कहानी पढ़ी थी तो हमने इसके बारे में विस्तार से जाना था। दशहरे की छुट्टियाँ होने को थी, लेकिन ईश्वरी अपने घर जा रहा था, परंतु इसका मित्र अपने घर नहीं जाना चाहता था। ईश्वरी का मित्र कौन है? वीर है। उसके पास एक तो किराए के लिए पैसे नहीं थे, वह घर वालों से और ज़्यादा पैसे मांगना नहीं चाहता था। क्यों? क्योंकि घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी और साथ ही उसको परीक्षा का भी ध्यान था। उसे ये ध्यान था, मन में ये विचार चल रहा था कि अभी पेपर आने वाले हैं, परीक्षा आने वाली है, तो घर पर अगर वो गया तो उसको वहाँ पर उसकी पढ़ाई नहीं हो पाएगी, इसीलिए वो घर नहीं जाना चाहता था। क्योंकि उसे दो बातें हैं यहाँ पर मुख्य, एक तो उसके पास पैसे नहीं थे यानी किराया नहीं था, और दूसरा क्या है कि घर उसे ये अंदाज़ा था कि अगर वो घर चला गया तो आने वाली परीक्षा की तैयारी घर पर नहीं हो जाएगी, नहीं की जाएगी। यही कारण था कि वीर अपने घर नहीं जाना चाहता था। ये प्रश्न किसी भी तरह से पूछा जा सकता है कि वीर घर क्यों नहीं जाना चाहता था या ईश्वरी का मित्र अपने घर छुट्टियों में क्यों नहीं जाना चाहता था। दूसरा हमारा प्रश्न है, ईश्वरी ने अपने नौकरों के सामने मित्र का बढ़ा चढ़ाकर परिचय क्यों दिया? देखो, ईश्वरी ने वीर को एक रियासत का राजकुमार बताया, तो हमें बताना है कि उसने ऐसा क्यों किया। ईश्वरी ने अपने नौकरों के सामने मित्र का बढ़ा चढ़ाकर परिचय दिया। वह एक मामूली क्लर्क का बेटा था, परंतु उसको ढाई लाख की रियासत का उत्तराधिकारी बताया। क्यों बताया? क्योंकि ईश्वरी चाहता था कि उसके नौकर उसके मित्र का सम्मान करें। एक कारण तो ये हो गया कि वो चाहता था कि उसके मित्र का सम्मान हो, बार बार उसे नीचा ना देखना पड़े। अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो सब उसकी उपेक्षा करते, उसकी अवहेलना करते। दूसरा ये था कि ईश्वरी को ये भी डर था कि वो कहेंगे कि उसका दोस्त इतने छोटे घर से है कि अगर उसने बता दिया कि मेरा जो मित्र है वो गरीब है और एक क्लर्क का बेटा है, तो सारे उसके जो जानकार है, परिजन है, वो सब उसको यही कहते हैं कि तुम्हारा दोस्त इतने छोटे घर से है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ज़मींदारी प्रथा हावी है सबके दिमाग पर। तो इसमें उसकी अहंकार प्रदर्शन की भावना भी दिखाई देती है और यही कारण था कि उसने अपने दोस्त का परिचय बढ़ा चढ़ाकर दिया। तीसरा हमारा प्रश्न है, वीर अपने मित्र ईश्वरी की आलोचना क्यों करता था?
देखिए, कहानी में हमने जाना था कि जो वीर है वो पूंजीवादी व्यवस्था का विरोधी है और ये कथनी और करनी में अंतर वाला व्यक्ति है और इसीलिए वो वीर क्योंकि जमींदारी प्रथा का पक्षधर था और खुद जमींदार या रईसों के परिवार से था तो इसीलिए वीर उसकी आलोचना करता था। क्योंकि वीर खुद कमज़ोर आर्थिक स्थिति वाला था, क्लर्क का बेटा था और ईश्वरी कौन था? जमींदार का पुत्र था। वीर ईश्वरी की आलोचना करता था, इससे उसको कुछ आत्मसंतुष्टि मिल जाती थी। देखिए, जहाँ पर ये वही वाली भावना है कि जिस पर बस ना चले, वो बोल बोल कर या लड़ाई करके अपने भाव को, अपने मन को थोड़ा हल्का कर लो। तो इससे एक तो वीर को आत्मसंतुष्टि मिल जाती थी तथा अपने छोटेपन से मुक्ति भी प्राप्त होती प्रतीत होती थी। दूसरा, उसकी आलोचना किसी सैद्धांतिक आधार पर नहीं थी, उसकी अपनी स्थिति ही इसका कारण थी। दूसरा, जब वो उसकी आलोचना करता तो कोई सैद्धांतिक पक्ष जो ईश्वरीय वो नहीं रख पाता था, इसीलिए इसका कोई मुख्य कारण नहीं था। लेकिन अपने मन को, अपने विचारों को संतुलित करने के लिए या अपने मन को हल्का करने के लिए वो अपना क्रोध का जो वेग था वो किस पर निकाल लेता था? ईश्वरी पर। प्रेमचंद की कहानी नशा का मूल उद्देश्य क्या है? देखिए, प्रेमचंद इस कहानी का आशय या उद्देश्य क्या है कि व्यक्ति जो कहता है वह अपने जीवन में वैसा आचरण नहीं करता, यानी कथनी और करनी में अंतर। यहाँ किसकी कथनी और करनी में अंतर है? वीर की कथनी और करनी में अंतर है। वीर अमीरों का या पूंजीपतियों का या जमींदारों का विरोध तो करता है, लेकिन जब उसे खुद को अवसर मिलता है तो वो उस अवसर के साथ बहता हुआ चला जाता है। तो यहाँ पर उसी बात को हमें बताना है। ईश्वरी का दोस्त यानी वीर अपने मन को संतोष देने के लिए ईश्वरी की अमीरी की आलोचना करता है, परंतु जब उसको ईश्वरी के समान जीवन जीने का अवसर मिलता है तो वह आलोचना की बातें भूल जाता है और नौकरों, रेल यात्रियों आदि के साथ अहंकारपूर्ण अमानवीय व्यवहार करता है। कहानी का मूल उद्देश्य यही है कि उच्च सिद्धांतों के अनुसार कहना और उनके अनुकूल व्यवहार करना दोनों अलग-अलग बातें हैं, और ये हम सब उदाहरण से बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि ईश्वरी के चरित्र की विशेषताएं क्या है। देखिए, ईश्वरी इस कहानी का मुख्य पात्र है और उसकी चरित्र की विशेषताएं, एक तो जमींदार का पुत्र है, ऐश्वर्य प्रिय भी और ठाट बाट से रहता है। दूसरे, उसके व्यवहार की अगर बात करें तो नौकरों के प्रति वो कठोर व्यवहार वाला है। काम में अगर थोड़ी सी भी देरी और लापरवाही हो जाए तो वो उसको सहन नहीं है। अमीरों में जो उद्दंडता और बेदर्दी होती है वो उसके स्वभाव में देखी जा सकती है, चाहे वो बिस्तर बिछाने में देर हो, चाहे साइकिल साफ ना हो, दूध अधिक ठंडा हो या गर्म हो गया हो, तो ऐसे में जो उसका स्वभाव है वो दिखाई देता है कि नौकरों को किस प्रकार डांटता और फटकारता है। और लेकिन दोस्तों तथा अन्य लोगों के साथ वो बहुत ही नम्रता पूर्ण व्यवहार और सौहार्द वाला जो व्यवहार है उसका वो रखता है। नरम स्वभाव का युवक है। किसके साथ? अपने दोस्तों के साथ। जमींदारों का पक्ष लेता है, परंतु हारने पर कभी भी गर, गर्म नहीं हो, यहाँ थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, गर्म नहीं होता, यानी अपना स्वभाव शांत रखता है। परिश्रमी है। देखिए अमीर है, वो ना पढ़े तो भी उसका काम चल सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो बहुत ही परिश्रमी और बुद्धिमान व्यक्ति है और वो पढ़ पढ़ कर जीवन में परिश्रम करके ही कुछ करना या कुछ बनना चाहता है। अब बात करते हैं वीर के चरित्र की विशेषताओं की। देखिए वीर की आर्थिक स्थिति हम सब जानते हैं कि बड़ी कमज़ोर है, क्योंकि वो एक गरीब क्लर्क का बेटा है। उसका वेतन बहुत कम है। किसका? उसके पिता का। होटल के खानसामों को मिलने वाला जो इनाम इकराम है उसकी, उससे भी ज़्यादा होता है। यानी जो टिप मिलती है होटल के लोगों को, जो काम करने वाले, खाना खिलाने वाले खिलाने वाले हैं, वो भी क्लर्क की तनख्वाह से ज़्यादा होती है। दशहरों की छुट्टियों में पैसे न होने के कारण वो घर भी नहीं गया था। दूसरा अगर बात करें, वो जमींदारी प्रथा का आलोचक है, लेकिन कहने और करने में अंतर है उसमें। वो जमींदारों का कटिया, कटु आलोचक है, उनको खून चूसने वाली जोंक बताता है, हिंसक पशु बताता है और अमीरों की आलोचना उसकी अपनी स्थिति के कारण थी, यानी वो खुद बहुत ज़्यादा गरीब था इसलिए वो आलोचना करता था। वह उनकी आलोचना किसी सिद्धांत के आधार पर नहीं करता था, बल्कि खुद की गरीबी से परेशान होकर उनकी आलोचना करता था। अब अगर इसके स्वभाव की बात करें तो वह वाद विवाद में प्राय गर्म हो जाता है, यानी गुस्सेल स्वभाव का है। उसके कथन और कार्य में, कथनी और करनी में भिन्नता है। जब वह ईश्वरी के गांव पहुंचता है तो स्वयं को कुंवर साहब ही मान बैठता है। ईश्वरी ने बताया था कि मेरा दोस्त कुंवर है और वो उस रूप में बह जाता है। उसे उस बनावटी रूप का नशा ऐसा चढ़ता कि मानवीय मानवीयता और सामान्य शिष्टाचार के नियम भी वो भूल गया। बिस्तर बिछाने, लैंप जलाने का मामूली काम भी उसने स्वयं नहीं किया। उसने ईश्वरी के नौकर और मुंशी रियासत अली को बहुत बुरी तरह डांटा। वह गरीब कलर का बेटा है, इस सच्चाई को लोगों के सामने बताने का साहस भी उसमें नहीं हुआ, क्योंकि उसने ईश्वरी को नहीं रोका कि तुम मेरे बारे में झूठ क्यों बता रहे हो, ना ही उसने खुद किसी को बताया। उसने रेल में एक गरीब यात्री सहयात्री के साथ अकारण ही दुर्व्यवहार किया। उस तरह अगर देखें तो उसका आचरण और व्यवहार कैसा है, दोगलेपन से भरा हुआ है। अगला हमारा जो प्रश्न है, गांव जाते ही वीर के स्वभाव में क्या परिवर्तन आए बताएं। देखिए वीर का हमें पता है क्लर्क का बेटा है, ईश्वर, ईश्वरी और वीर दोनों स्कूल में पढ़ते थे और बोर्डिंग हाउस में एक ही कमरे में रहते थे। दशहरों की छुट्टियाँ होने पर ईश्वरी ने अपने मित्र को अपने साथ चलने का निमंत्रण दिया। ईश्वरी जमींदारों का समर्थक था और मनुष्यों में छोटा बड़ा होना प्रकृति या ईश्वर के नियम को मानता था। वो मानता था कि ये प्रकृति और ईश्वरीय नियम है कि जो जात पात ऊंच नीच का दर्जा बना हुआ है, वो किसके कारण है? ईश्वर की ही then है। वीर जमींदारों को खून चूसने वाली जोंक, हिंसक पशु, पेड़ों के ऊपर फूलने वाला बंझा आदि कहकर उसकी कटु आलोचना करता था और वाद विवाद के समय और भी ज़्यादा उग्र हो जाता था, किंतु ईश्वरी मुस्कुराता रहता था। तो ये सब परिवर्तन क्या आए उसके स्वभाव में? यहाँ पर आप कुछ चीज़ें और शामिल कर लें, क्योंकि हमने ये मोटी मोटी बातें यहाँ पर डाली है। आप यहाँ पर ये भी डालेंगे कि वहाँ जब गांव चला गया वीर तो उसके स्वभाव में क्या परिवर्तन आए कि वो ऐशो आराम का जीवन जीने लगा। खुद को वो बिल्कुल कैसा समझने लगा, बिल्कुल रियासत का ज़मींदार समझने लगा। देखिए जो हमने यहाँ इसमें डाला था स्वभाव में कि वो आ, अपने शिष्टाचार और नियम भूल गया, बिस्तर बिछाने, लैंप जलाने का मामूली काम भी वो स्वयं नहीं करता था, बल्कि उसके स्वभाव में इतना ज़्यादा परिवर्तन आ गया कि जो औरों का विरोध करता था, अब स्वयं नौकरों को और मुंशी रियासत अली को वो बुरी तरह डांट रहा है। वो एक गरीब क्लर्क का बेटा है, लेकिन फिर भी उसे अपने बारे में सच्चाई बताने का साहस नहीं था। यहाँ तक कि जब वो रेल यात्रा कर रहे थे तो वहाँ पर भीड़ उसको ज़्यादा, वो जो भीड़ भड़ाड़ वाला माहौल था वो भी उसको अच्छा नहीं लग रहा था। इसी कारण बिना किसी बेवजह देखिए तो उसने अपने सहयात्री के साथ दुर्व्यवहार किया। इस तरह उसका आचरण और व्यवहार गांव में जाकर दोगलेपन से भर गया। तो ये चीज़ें यहाँ पर आप ऐड कर दें, मुझसे टाइपिंग मिस्टेक में ये रह गई है थोड़ी सी बातें, तो जो आपको यहाँ पर डालनी है। पहले आप बताएंगे कि ईश्वरी का चरित्र कैसा है या उसमें वो कौन है, उसके बारे में जानकारी देंगे, और फिर आप बताओगे कि गांव जाने के बाद उसके स्वभाव में क्या परिवर्तन आया। देखिए मैंने आपको जो प्रश्न बनाए हैं, इन सब प्रश्नों से पहले जब आप इनका उत्तर दोगे तो उत्तर लिखने से पहले उसके साथ आप क्या लिखोगे, एक भूमिका ज़रूर लिखोगे। और भूमिका में आप बताओगे कहानी किसकी है, कहानी का नाम क्या है और कहानी में मुख्य मुद्दा क्या है। उसके बाद दिए गए प्रश्न का उत्तर दोगे और आखिर में निष्कर्ष ज़रूर लिखेंगे, क्योंकि ये प्रश्न हमें दो नंबर और सात नंबर के हिसाब से अपने दिमाग में बिठाने हैं, क्योंकि पेपर में यही पैटर्न आएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहे हैं। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।